तो प्यारे बच्चों, दिल्ली पुलिस मैथ स्पेशल की क्लास आ चुकी है, जिसमें हम करने वाले हैं प्रैक्टिस सेट दो बारह बीस का क्लास नंबर फाइव है। और इस क्लास में हम देखेंगे कि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो पहली और दूसरी क्लास से मेल खाते हैं। मतलब एक चीज आपको समझ में आ जाएगी बेटा कि अगर आपके प्रैक्टिस सेट पहला जो भी है, जो भी आपका पहला प्रैक्टिस सेट है, अगर आप उसको देखते हैं उसको देखते हैं और आगे के आप प्रैक्टिस सेट को देखते हैं तो कुछ चीज़ें आपको मैथमेटिक्स में एज it is same मिल जाएंगी। इसलिए मैं आपसे बार बार पे कहता हूँ बेटा कि आप बुक को छोड़कर फिलहाल में <coughs> सॉरी बुक को छोड़कर फिलहाल में प्रैक्टिस कर सेट करें मैथ के, जिससे कि आपके सारे कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएं, किस किस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जाने वो आपके लिए क्लियर हो जाए। फालतू में कोई क्लास देखने की आपको आवश्यकता नहीं है, ठीक है। Model paper practice set, model paper practice set, ये चीज़ें आपको करनी है बेटा, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन के साथ शुरुआत करेंगे और देखेंगे पहला क्वेश्चन काफी सिंपल है बेटा, ठीक है, सिंपल है। करते हैं बेटा इसको, सवाल में कोई टेंशन नहीं। देखो, इसने कहा हेनरी एक कंपनी में काम कर रहा है, उसके मासिक वेतन में से 25% घर के किराए के रूप में, 15% बच्चों की शिक्षा पर और 18% अन्य मदों पर खर्च होता है। यदि उसकी मासिक बचत 7560 है तो मासिक वेतन बताइए। तो मैं कह रहा हूं उसकी जो इनकम है बेटा, उसकी जो इनकम है मंथली, मैं कहूं कि 100% है बेटा, 100% ही तो होगी अपने आप में, ठीक है। अब उसमें से देखिए खर्च कितना हो रहा है, खर्च हो रहा है 25%, ठीक है, शेष का नहीं, सिंपल है, 15% और 18%, ठीक है। तो कितना खर्च हो रहा है बेटा, यहां से 25%, ठीक है, 15%, ठीक है, और यहां से हो रहा है 18%, ठीक है बेटा। यहां से 25 और 15 ये हो गया 40, 40 और 18 हो गया बेटा 58। तो 100% में से मतलब मैं अगर 58% माइनस कर दूं बेटा तो कितना बचेगा, 42%, ठीक है, 42%। अब ये 42% जो बचा है बेटा वो है इसके बराबर, ठीक है, कितने के बराबर, इसके, मतलब 42% जो है बेटा वो वैल्यू है आपके 7560 के बराबर, ठीक है बेटा, 7560 के बराबर। थोड़ा सा देख लेता हूँ वीडियो क्वालिटी ठीक आ रही है कि नहीं, ऐसा तो नहीं है कहीं प्रॉब्लम आ रही हो, ठीक है बेटा। तो थोड़ा सा हम चेक कर लेते हैं, साथ ही साथ कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है, ठीक है, कि बाद में मेरी भी, मैं एक वीडियो में रुकी गया था बिल्कुल यहाँ से, ठीक है, और बाकी प्रोसेस चलता रहा था तो मैं उस वीडियो में नहीं आ पाया था, इसलिए मुझे चेक भी करना होता है बेटा, ठीक है कि नहीं, यहाँ से, ठीक है। देखो बेटा यहाँ से, यहाँ से देखो 7 से कटेगा ये 6 बार, और 7 से काटे इसको तो ये कटेगा सात कम सात, सात आठ छप्पन, और 6 से ये कटेगा बेटा छः कम छः, और छः से कितना आठ, ये आ जाएगा 180, ठीक है, 180। तो 1% की जो वैल्यू आएगी वो आएगी बेटा कितनी, 180, ठीक है। तो 100% की जो वैल्यू होगी बेटा वो होगी 18,000, ये आ जाएगा बेटा आपका आंसर बिल्कुल परफेक्ट तरीके से, ठीक है। अब कोई डाउट बेटा इसमें बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ना कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए, कोई भी समस्या नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब अगले सवाल की तरफ बढ़ते बेटा, ठीक है। अब अगले सवाल में और समझना है हमें करना क्या है। बहुत ही सिंपल सा डेविएशन मेथड, आज मैं बच्चों को इसी मेथड को क्लास में समझा के आया हूँ, काफ़ी सिंपल है और बहुत ही अच्छे तरीके से आपको करना है बेटा। देखो वह कह रहा है एक परीक्षा में छात्रों के एक समूह में औसत अंक कितने हैं, चौंसठ, ठीक है, एक समूह है। यदि 20 परसेंट छात्रों की औसत इक्यानवे है, पच्चीस परसेंट के कितने हैं, इकतीस है, तो शेष छात्रों का औसत क्या होगा, ठीक है बेटा। देखो तो परसेंट बात हो रही है तो पहले हंड्रेड होंगे बच्चे, ठीक है, हंड्रेड होंगे, ठीक है। इनका टोटल औसत कितना है बेटा, सिक्सटी फोर, ठीक है। यहाँ से एक चीज समझ लो, ट्वेंटी परसेंट मतलब ट्वेंटी परसेंट मतलब सीधा सीधा ट्वेंटी, ट्वेंटी का एवरेज कितना है बेटा, नाइन्टी वन, ठीक है। और यहाँ से बाकी के बचे कितने, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव आगे के ट्वेंटी फाइव जो हैं, ट्वेंटी फाइव परसेंट का कितना है बेटा, थर्टी वन, ठीक है। अब लगाएंगे सीधा सीधा डेविएशन मेथड, ठीक है। डेविएशन से क्या है, इससे देखेंगे इससे कितना कम है, ये ट्वेंटी सेवन कम है बेटा, सॉरी ज़्यादा है, ट्वेंटी सेवन कम नहीं है, ज़्यादा है, ठीक है। और इससे इसको चेक करें बेटा तो ये है आपका यहाँ से थर्टी थ्री ज़्यादा, थर्टी थ्री कम माइनस का, ठीक है। अब यहाँ से बीस का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे बेटा इसमें, तो ये जो वैल्यू आएगी देखो इसका इसमें करना है, ठीक है, यही तो था ज़्यादा, तो ये पाँच सौ चालीस आ जाएगा, ठीक है बेटा। और इसका इसमें करेंगे तो ये आ जाएगा चौक बत्तीस, आठ सौ पच्चीस आ जाएगा माइनस का, ठीक है। इसमें से हमें इसको माइनस कर देना है बेटा, है ना। तो आठ सौ पच्चीस में हमें पाँच सौ चालीस को क्या कर देना, माइनस कर देना है। तो ये आ जाएगा बेटा पाँच और बारह में से ये आठ, सात में से दो, दो सौ पचासी माइनस का आ जाएगा, ठीक। घटाना, अंतर अंतर देखना मतलब प्लस का और माइनस का अपने आप घट जाता है, ठीक है। अब एक चीज समझो बेटा ध्यान से, प्रॉपर तरीके से समझना बेटा, है ना। ये थी सौ, पच्चीस, बीस हो गए, पच्चीस हो गए, बची कितनी, पचपन। तो चौंसठ जो संख्या है वो पचपन पचपन तो होंगी होंगी भाई, चौंसठ जो संख्या है बेटा वो पचपन पचपन तो होंगी ही होंगी, ठीक है। ये डेविएशन मेथड से हो रहा है, पाँच चौक बीस, पाँच छः तीस, दो सौ बत्तीस ये हो जाएगा, मल्टीप्लाई करके ये आ जाएगा बेटा आपका जीरो चार पाँच तीन, ठीक है बेटा, बात आई समझ में। अब हमें करना क्या है, अब हमें जोड़ना है ये आपका दो सौ पचासी, ठीक है। ये चार हो गया, गलती से थोड़ा सा रफ करते हैं, नहीं माइनस में गड़बड़ हो जाती, ठीक है बेटा। यहाँ से <clears throat> देखो, ठीक, ये जीरो, ये बेटा दो, और ये कितना पाँच, और ये कितना तीन, ठीक है। अब दो सौ पचासी माइनस है तो प्लस का कर देंगे, दो सौ पचासी इसमें ऐड कर देंगे, ठीक है बेटा।
ठीक है, दो सौ पचासी हम इसमें ऐड कर देंगे, ये आ जाएगा बेटा कितना पाँच, ठीक है, और ये आ जाएगा बेटा तुम्हारा दस का जीरो, यहाँ से आ जाएगा बेटा आपका सात और एक आठ, और यहाँ से अड़तीस पाँच। अब संख्याएं कितनी है टोटल पचपन, पचपन का इसमें डिवाइड दे देंगे तो ये एवरेज आ जाएगा आपका सिक्सटी नाइन पॉइंट टू के आसपास। ठीक है, बात आएगी नहीं समझ में, ये आपका आ जाएगा परफेक्ट तरीके से आंसर। तो दो सवाल हमारे कंप्लीट हुए, एक डेविएशन मेथड, देखिए मल्टीप्लाई करने में काफ़ी आपको टाइम लगता है, घटाना जोड़ना काफ़ी टाइम लग जाता है, तो वो सारा टाइम बचाने के लिए मैंने आपको डेविएशन मेथड से बताया है। ये सवाल मैं काफ़ी समय बार आपको समझा चुका हूँ, बहुत ही अच्छे पैटर्न से सिखा चुका हूँ। कुछ नहीं बेटा ऐसे सवालों में, देखो करना क्या है बेटा, ये कह रहा है ए और बी एक साथ, देखिए मैं बहुत स्पीड से कर रहा हूँ आपको क्योंकि इतना टाइम नहीं बचा, बहुत सारी चीज़ें आपको समझानी है। मैं आपको पंद्रह क्वेश्चन में डेढ़ डेढ़ घंटा आपका वेस्ट करूँ बिल्कुल नहीं है, चालीस लास्ट चालीस पैंतालीस मिनट में, लास्ट चालीस में हमारी वीडियो कंप्लीट हो जाती है। ठीक है, चालीस से ज़्यादा नहीं लगते। ए और बी एक साथ मिलकर किसी काम को दस दिन में समाप्त कर सकते हैं, बी और सी उसी काम को पंद्रह दिन में, और ए और सी उसी काम को मिलकर बीस दिन में समाप्त कर सकते हैं। तो अकेला सी उसी काम को कितने समय, देखो सबसे पहले ये देखो ए प्लस बी, ठीक है, दूसरा है बी प्लस सी, तीसरा है सी प्लस ए, ठीक है, ये देखो ध्यान से, ठीक है, बात है समझ में। यहाँ से ये समझो ए और बी कितना दस दिन में बेटा, बी और सी कितना पंद्रह दिन में, ठीक है, सी और ए कितना बेटा बीस दिन। बात को समझना, ठीक है। यहाँ से एलसीएम आएगा कितना आएगा बेटा साठ आएगा, दस से कितना छः, पंद्रह से कितना चार, और यहाँ से बीस से कितना तीन। अब एक चीज समझना बेटा, यहाँ से ये जो एफिशिएंसी है ना वो किसकी है, ए बी बी सी और सी है, मतलब सब डबल डबल है। तो A plus B plus C की जो एफिशिएंसी है वो टोटल मिला के कितनी है तेरह। तो यहाँ से हम अपना डिवाइड देंगे तो ये आ जाएगी A plus B plus C की जो एफिशिएंसी आ जाएगी बेटा, ये आ जाएगी सिक्स पॉइंट फाइव। और ये काफ़ी टाइम आ चुका है सवाल सेम इसी वैल्यू से रिलेटेड, ठीक है। अब बेटा सी का पूछा, सी उसी काम को, तो काम तो हमें पता है साठ है, ठीक है, लेकिन सी की एफिशिएंसी निकालेंगे कैसे भाई, सी की निकालेंगे तो ए और बी की माइनस करनी पड़ेगी, ए और बी की कितनी है सिक्स, और सिक्स हम इसमें से देखो ए और बी की कितनी है बेटा सिक्स, सिक्स को अगर मैं माइनस कर दूं तो कितना बचेगा zero point five, zero point five का यहाँ पे डिवाइड दे देंगे, सी की एफिशिएंसी है तो पॉइंट से कटेगा जीरो और ये कटेगा बेटा एक सौ बीस बार, ये आ जाएगा आपका आंसर। और ये रटा हुआ सवाल है, कई बार पूछ चुका है, मैं तो ये कह रहा हूँ कि पचासों बार ये सवाल कभी किसी ना किसी एग्जाम में आ चुका है, बिल्कुल सेम डिजिट से रिलेटेड, ठीक है। मैं आपसे कहता हूँ प्रैक्टिस सेट, प्रैक्टिस सेट देखो बेटा इतना सरल सवाल देना भी ठीक नहीं था, ये ज़्यादा ही सरल दे दिया है। कैसे कि ये सवाल केवल इतना कह रहा है कि बेटा वह दो अंक वह संख्या क्या होगी जो हमेशा दो अंक की संख्या और संख्या के अंकों को परस्पर बदलने से प्राप्त की गई संख्या के योग के गुणनखंड के बराबर।
ठीक है, संख्या के योग के दो अंक की संख्या, तो दो अंक की संख्या पहली बात तो इसमें सी है, डायरेक्ट आप आंसर लगा सकते हैं, आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। पलटकर बनी हुई संख्या से भी कोई मतलब यहाँ पे नहीं था, ऐसा सवाल भी दे सकता है। देखो अब चक्रवृद्धि ब्याज का जो सवाल है वो है किस्त पर आधारित, ठीक है। किस्त पर आधारित मैंने काफी बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसका शॉर्ट भी बनाया था, एक काफी वीडियो भी बना चुका हूं मैं इसकी किस्त पर आधारित। आप देखते नहीं यार, देखते तो यार क्या है दिल्ली पुलिस में कुछ नहीं है। देखो सवाल, एक ऋण का भुगतान 5808 की दो समान वार्षिक किस्तों में किया जाता है। यदि चक्रवृद्धि ब्याज की दर जिसकी गणना वार्षिक तौर पर होती है 10% वार्षिक है, तो ऋण का कुल राशि बताइए, ठीक है। आपको मैंने पहले ही बताया था जो भी रेट दे रखा है उसको फ्रैक्शन में लाइए बेटा, ठीक है, कितना एक बटे दस, ठीक है। अब एक चीज समझना, ठीक है, मनी और किस्त बनेगी कैसे, ठीक है, कितने साल हैं, दो, दो किस्तें तो दो बना लीजिए, ठीक है। दस से कितना बेटा ग्यारह, दस का स्क्वायर कितना सौ, ठीक है, ग्यारह का स्क्वायर कितना एक सौ इक्कीस। अब प्रत्येक किस्त एक सौ इक्कीस होगी, तो इस किस्त को भी भाई पहली किस्त दोनों समान है किस्त, तो इसको भी एक सौ इक्कीस बनाने के लिए ग्यारह का मल्टीप्लाई करने पड़ेगा। ग्यारह का करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ दस और ये भी हो जाएगा एक सौ इक्कीस, ठीक है। एक सौ दस और ये कितना हो जाएगा दो सौ दस, पैसा है दो सौ दस, और एक किस्त कितनी है एक सौ इक्कीस। अब जो है किस्त देखो यहाँ पे किस्त कितनी है अट्ठावन जीरो आठ, ठीक है, एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस जो वैल्यू है वो कितने के बराबर बेटा फाइव एट जीरो एट के बराबर, ठीक है बेटा, कोई डाउट तो नहीं है, कोई डाउट नहीं है। अब इसको हम ग्यारह से काटेंगे, ग्यारह से कट रहा है ग्यारह बार, ये कटेगा ग्यारह पंजे पचपन और ग्यारह दूनी बाईस और ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, ग्यारह से फिर काटेंगे ग्यारह चौक चौवालीस और बचा आठ, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी अड़तालीस, तो एक रेशियो की वैल्यू आ जाएगी बेटा फोर्टी एट, ठीक है। हमें टोटल वैल्यू कितनी चाहिए, दो सौ दस की चाहिए, दो सौ दस का हम इसमें कर देंगे मल्टीप्लाई बेटा, ठीक है, जीरो, ठीक है, और अड़तालीस का एक में होगा तो अड़तालीस का आठ, कैरी लगा चार, अड़तालीस दूनी छियानवे, छियानवे और चार दस हो जाएगा, सौ हो जाएगा मतलब, ठीक है, ये आ जाएगा दस हज़ार अस्सी, जो कि ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल ठीक है, ठीक है बेटा, कोई डाउट तो नहीं है। क्वेश्चन पाँच हो चुके हैं हमारे, अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः की तरफ, ठीक है। आज लास्ट में एक क्वेश्चन मैंने डाला हुआ है इसमें, उसके आपके लिए छोड़ के जाना है। चौदह क्वेश्चन मैं कराऊंगा, पंद्रहवां क्वेश्चन आपको करके बताना है, कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। कमेंट में आंसर नहीं देते हो आप लोग, कमेंट नहीं करते हो। देखो जब तक आप लाइक नहीं करोगे बेटा, शेयर नहीं करोगे, कमेंट नहीं करोगे, तो यार हम आगे कैसे बढ़ेंगे, ठीक है। आप लाइक करो, कमेंट करो दो दो तीन तीन, ठीक है, वीडियो को शेयर करो, लोगों के पास पहुंचाओ बेटा, हमें भी तो आगे बढ़ने दो थोड़ा सा, ठीक है। देखो एक प्रकाशक थोक विक्रेता को एक पुस्तक तीस परसेंट के लाभ पर बेचता है, थोक विक्रेता खुदरा विक्रेता को पच्चीस परसेंट के लाभ पर बेचता है और वह ग्राहक को बीस परसेंट लाभार्जन पर तीन सौ बारह में बेची जाती है। थोक विक्रेता के लिए वस्तु का क्रम, देखो कितने लोग हैं, पहले पहले वस्तु का सीपी होगा, वस्तु का सीपी होगा, ठीक है, पहले बेची गई किसको? पुस्तक थोक विक्रेता को, फिर बेची गई दूसरे नंबर खुदरा विक्रेता को, तीसरे पे बेची गई ग्राहक को, ठीक है, तीसरे बेची गई ग्राहक को, ठीक है। अब एक चीज समझना बेटा <clears throat> यहां से, पहला देखो तीस परसेंट, तीस परसेंट का फ्रैक्शन है बेटा, देखो यहाँ फ्रैक्शन लिख रहा हूँ, तीस परसेंट, तीस परसेंट का फ्रैक्शन है तीन बटे दस, ठीक है। फिर है पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट का फ्रैक्शन है एक बटा कितना बेटा चार, ठीक है। फिर है आपका बेटा कितना बीस परसेंट, बीस परसेंट का जो फ्रैक्शन है बेटा वो है आपका एक बट्टे पाँच बेचता है। मतलब दस की थी अगर वो, तो इसको कितने में पड़ी वो ग्यारह में, जब इसको ग्यारह में पड़ी तो इसने पच्चीस परसेंट का लाभ कराया, तो मतलब इसने चार से कितने में बेची थी पाँच में, ठीक है। फिर इसने कितने बेटा पाँच से कितने में बेच दी है छः में, दस से कितना तेरह हो जाता, ग्यारह लिख गया गलती से बेटा, दस और तीन होता कितना तेरह, ठीक है, कितना हो जाता बेटा तेरह हो जाता, बात आई समझ में, तेरह हो जाता, ठीक है। यहाँ से यहाँ भी तेरह आ जाएगा, यहाँ भी तेरह आ जाएगा, यहाँ पाँच आ जाएगा, यहाँ चार आ जाएगा, यहाँ पाँच आ जाएगा, यहाँ पाँच आ जाएगा, ठीक है बेटा। अब आपको करना कुछ नहीं है, ठीक है, ये और ये से मतलब है, ये तो लास्ट में पहुंच गई पिचने के लिए, और ये सीपी था तो सीपी बनाइए पहले, पाँच चौक बीस और बीस गुणा दस दो सौ हो गया, ठीक है, छः पंजे तीस, तेरह तीन उनतालीस, तीन सौ नब्बे हो गया। अब ये वैल्यू जो है तीन सौ नब्बे की वो तीन सौ बारह के बराबर है, तो अब तीन सौ बारह ऊपर लिखिए बेटा, तीन सौ नब्बे नीचे लिखिए, गुणा कितना बेटा दो सौ, और यहाँ से एक जीरो से एक जीरो उड़ा दीजिए, और यहाँ से यहाँ से ये देखो उनतालीस, उनतालीस से देखो कितने से कट रहा है, हाँ आठ नौ बहत्तर, आठ तीन चौबीस, सीधा सीधा आठ बार कट रहा है, तो आठ गुणा बीस बचेगा जो कि हो जाएगा आपका एक सौ साठ, प्रॉपर तरीके से आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये पैटर्न काफ़ी टाइम मैं समझा चुका हूँ आपको, सवाल अलग नहीं है, Math अलग नहीं है, Math भी वही है, लेकिन बेटा कैलकुलेशन बढ़ गई है ये मैं मानता हूँ, और कैलकुलेशन पे आपको कॉन्सेंट्रेट भी करना है तो सारी चीज़ें तभी जाके क्लियर होंगी, ठीक है बेटा। कैलकुलेशन स्पीड को बढ़ा लीजिए, क्या है बेटा कुछ नहीं है। देखो सवाल में देखो अगले में ये कह रहा है रुपये छः हज़ार साठ को ए बी सी में इस प्रकार बांटा जाता है कि ए के हिस्से में से पंद्रह रुपये, बी के हिस्से में से बीस रुपये और सी के हिस्से में से पच्चीस रुपये कम कर दिए जाएं तो उनके हिस्सों का ना पाँच सात आठ हो जाता है। तो यहाँ से ए बी और यहाँ से सी, टोटल कितना है इनके पास साठ जीरो साठ साठ, ठीक है, साठ साठ जीरो नहीं लो। इसके हिस्से में से पंद्रह कम किए गए, ठीक है, इसके हिस्से में से बीस कम किए गए, इसके हिस्से में से पच्चीस कम किए गए, ठीक है, पंद्रह और पच्चीस चालीस और बीस साठ, मतलब साठ टोटल कम कर दिए तो बचे कितने छः हजार।
छः हज़ार का जो रेशियो है वो कितना है बेटा, ध्यान से समझो, छः हज़ार का जो रेशियो है वो है फाइव सेवन एट, फाइव, ठीक है बेटा, सेवन और कितना है एट, आठ सौ पंद्रह बीस है टोटल, ठीक है। तो बीस की जो वैल्यू है वो कितने के बराबर है बेटा, छः हज़ार के। तो एक रेशियो की जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी तीन सौ, एक रेशियो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तीन सौ हो जाएगी, ठीक है। बात आई समझ में। अब एक चीज़ समझो, एक रेशियो की वैल्यू तीन सौ आ गई, सी की हिस्सेदारी कितनी है, तो अगर मैं पहले सी को निकालना चाहूँ तो यहाँ से ये कितना हो जाएगा बेटा, आठ, आठ थी कितना, चौबीस, चौबीस सौ हो जाएगा, ठीक है। जब इसको वहाँ ले जाएंगे तो पच्चीस और जुड़ जाएगा, ठीक है, पच्चीस और जुड़ जाएगा, ऊपर ले जाएंगे ना हिस्सेदारी में तो ये आ जाएगा चौबीस पच्चीस, आपका आंसर प्रॉपर तरीके से, ठीक है, ये आ जाएगा आपका आंसर, ठीक है बेटा, बात आई समझ में। अब इसके बाद हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर और देखेंगे सवाल क्या कह रहा है। पिछले सेट में एज it is ऐसा ही सवाल था, मैंने आपसे बात कहा था बेटा ऐसे सवाल आने की संभावना ज़्यादा है, जो कि टेंथ की बुक में से हैं। मैं कहूँगा कि काफ़ी सिंपल है, टेंथ तक का ही सिलेबस आएगा इसमें बेटा। देखो, एक गाय 20.5 मीटर लंबी भुजा वाले एक वर्गाकार घास के मैदान के कोने में खूंटे से बंधी है। रस्सी की लंबाई 10.5 मीटर है। घास के मैदान का उस भाग का क्षेत्रफल जिसमें गाय घास चढ़ सकती है, केवल आपको ये बताना है। तो यहाँ से देख लो बेटा, स्क्वायर टाइप का एक क्या है, घास का मैदान है, घास का क्या है, मैदान है, ठीक है, घास का क्या है, मैदान है, जिसकी लंबाई कितनी है घास के ट्वेंटी पॉइंट फाइव, ये भी twenty point five, twenty point five, twenty point, लेकिन एक कोने में खूंटे से बंधी एक गाय जिसकी रस्सी की लंबाई टेन पॉइंट फाइव है, रस्सी की लंबाई, तो रस्सी खिंचेगी जब हो जाएगी कितनी है, टेन पॉइंट फाइव, तो यहाँ से यूं और यहाँ से यूं चढ़ सकती है केवल, ठीक है। तो अगर यहाँ से यूं तो सब बराबर होगा, यहाँ से ये भी कितना होगा टेन पॉइंट फाइव, तो रेडियस जो हो जाएगा वो हो जाएगा टेन पॉइंट फाइव, ठीक है। ये बना त्रिज्यखंड सेक्टर, ठीक है, सेक्टर बना। सेक्टर जो बनता है उसका फॉर्मूला होता है थीटा बट्टे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था, ठीक है। अब यहाँ से एक चीज समझ लेना बेटा बिल्कुल ध्यान से, ठीक है। देखो यहाँ से थीटा कितना है नाइन्टी, ये सीधे सीधे नाइन्टी का एंगल बनेगा, तो ninety upon one four direct लिख सकते थे आप, कोई टेंशन, लेकिन समझाना जरूरी था। ये ट्वेंटी टू अपॉन कितना बेटा सेवन इंटू are, are कितना ten point five into ten point five, ठीक है बच्चा। यहाँ से नब्बे से ये चार बार सीधा सीधा, सात से इसको काटेंगे, सात एकम सात, सात पंजे पैंतीस, पंद्रह आ जाएगा ये, ठीक है। यहाँ से दो से काटेंगे ये ग्यारह और दो से काटेंगे बेटा दो, ठीक है। ये आ जाएगा बेटा अब आपका सीधा सीधा सा ग्यारह पंजे पचपन और ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह सोलह, सोलह पॉइंट, ये करेंगे गुणा दस पॉइंट पाँच का और डिवाइड दे देंगे हम दो का और आंसर बता देंगे आप मुझे अब इसमें कमेंट बॉक्स में इसका, ठीक है। यही रह गया, मल्टीप्लाई डिवाइड कर सकते हो, वहीं छोड़ दिया है, ठीक है बेटा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ और बड़े ध्यान से समझना है और कर देना तुरंत आपका आंसर। पिछले सेट में ऐसा भी सवाल था, ये मैचिंग वाले सवाल है। मैचिंग का मतलब मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल एज it is digit भी आपको वही मिले, डिजिट आपको वो नहीं मिलेगी, लेकिन एज it is सवाल की कंडीशन जो देखी जाए वो यही है, ठीक है बेटा। यहाँ से समझ लो, ये कह रहा है तीन मीटर पचास सेंटीमीटर लंबी और चार मीटर दीवार को समान आकार की वर्गाकार टाइल्स में लगाया जाना है। पूरी दीवार को ढकने के लिए समान रूप से अधिकतर कितने टाइल्स हो सकते हैं। मैंने आपसे क्या कहा था, टाइल्स अगर लगानी है, ठीक है, तो जो भी है रूम या दीवार, वॉल या रूम, ठीक है, उसका क्या होना चाहिए एरिया, ठीक है, upon area of tile, area of tile होना चाहिए। होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? होना चाहिए। आप कहेंगे सर बिल्कुल सही बात है, होना चाहिए, ठीक है। तो अगर मैं कहूँ कि एरिया कहाँ से, टाइल्स का एरिया कहाँ से आएगा, ठीक है। अब पहले ये समझ लो, ये तो एल और बी है, तो एल जो है लेंथ जो है बी मान लो या बी मान लो, बी छोटी है कोई बात नहीं, बी है छोटा है, बी मान लो इसको, लेंथ या लेंथ कोई सी मान लो यार, दीवार को जरूरत है लेंथ बड़ी होगी, तो मैं रफ करके एल ही लिख देता हूँ पहली कंडीशन को, कोई टेंशन नहीं, इन दोनों में से कोई प्रॉब्लम नहीं। तो एल क्या है, तीन मीटर, तीन मीटर और पचास मीटर, पचास सेंटीमीटर, तीन मीटर और पचास सेंटीमीटर। तो इसको अगर मैं मीटर में देखो, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर, तो तीन सौ, तीन सौ पचास सेंटीमीटर हो जाएगा, तीन सौ पचास। और ये अगर मैं बी लूँ इसको वृत्त, तो ये चार मीटर, चार मीटर का मतलब हो जाएगा ये चार सौ सेंटीमीटर, ठीक है। अब देख लो ये कितना आएगा बेटा, पचास, पचास से कितना सात बार जाएगा, और पचास से कितना आएगा ये जीरो जीरो आठ, ठीक है, आठ बार, ठीक, आठ और सात, बात आई कि नहीं समझ में। अब एक चीज़ समझना बेटा, तो यहाँ से जो कॉमन आएगा, जो एस सी एफ आएगा वो टाइल की क्या होगी, साइड होगी, मैंने आपको उस दिन भी बताया था। तो एस सी एफ कितना आ गया यहाँ से पचास, ठीक है। तो दीवार के लिए ये तो हो जाएगा तीन सौ पचास गुणा कितना बेटा चार सौ, ठीक है, और यहाँ आ जाएगा ये पचास गुणा पचास साठ के लिए, ठीक है। तो पचास से ये कितना आठ था बेटा, और पचास से ये कितना था सात था। यहीं से हम जो भी एल से बचा है उसमें टाइल की संख्या आ जाती है आठ गुणा सात, ये हो जाएगा छप्पन, फिफ्टी सिक्स आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है बेटा। कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, कोई भी दिक्कत नहीं है किसी भी क्वेश्चन में, ठीक है।
आगे बढ़े बेटे, सवाल नंबर अगला, ये भी था दूसरे सेट में था जो मैंने कराया था आपको, दूसरी क्लास में था सवाल। मैंने इसकी इक्वेशन भी बना बनाना सिखाई थी आपको। देखो, एक व्यक्ति ने एक निश्चित दूरी किसी चाल से तय की, यदि चाल को छः किलोमीटर प्रति घंटा धीमी करता है तो उसे तीस मिनट अधिक लगते हैं। यदि वह चाल को चार किलोमीटर प्रति घंटा अधिक करता है, धीमी करता है तो धीमा करता है तो तो तीस मिनट अधिक लगते हैं। धीमा नहीं है, एक जगह पर इसमें अधिक होना चाहिए। देखिए, अगर चाल को धीमी करता है तो तीस मिनट अधिक लगते हैं, ठीक है, और यही चार किलोमीटर प्रति घंटा धीमी करता है तो तीस मिनट अधिक लगते हैं, ठीक है। तीस देखिए अधिक अधिक ही दे रखा है तो मुझे सवाल में है कन्फ्यूजन यहाँ से, तो इसको हमें मजबूरन छोड़ना पड़ेगा। लेकिन सवाल की कंडीशन क्या होनी चाहिए फिर मैं, मैं बता देता हूँ, जो हमारा आंसर आएगा वो हमें बता देता हूँ। देखो, अगर धीमी करता है चाल तो समय ज़्यादा लगेगा, ठीक है, और चाल को बढ़ाता है, बढ़ाना होगा यहाँ पे, ठीक है, चाल को बढ़ाता है तो समय कम लगेगा। ये मिस प्रिंटिंग लिखने वाले से गड़बड़ हुई है आज यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि आज क्वेश्चन हमने नहीं लिखे, ठीक है, हम लिखते तो क्वेश्चन को ढंग से पढ़ ही लेते हैं, ठीक है, अधिक समय लगता है। और यहाँ से चाल को क्या कर रहा है, बढ़ाता है, चाल अधिक हो जाएगी, ठीक है, और समय भी क्या होगा, कम होगा, यहाँ पे कम होगा, ठीक है। अब देखो, अगर मैं इस, मुझे पता डिस्टेंस बराबर स्पीड इंटू होता है टाइम, होता है कि नहीं बेटा? तो अगर मैं आपसे करूँ कि डिस्टेंस बराबर, अगर इसने चाल को धीमी कर दिया तो स्पीड को अगर धीमा कर दिया कितना, छः, तो टाइम कितना लग रहा है बेटा, टाइम कितना लग रहा है, तीस मिनट अधिक, तो टी प्लस तीस मिनट अधिक का मतलब एक बट्टे दो होता है, ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं है आवर में चेंज करने के लिए। फिर अगर इसको हम सॉल्व कर लेते हैं तो यहाँ एस टी आ जाएगा, सीधा सीधा सिंपल मैंने बताया था आपको, यहाँ से एस का टी में होंगे तो एस टी आ जाएगा, एस का इसमें होगा तो ये आ जाएगा बेटा एस बट्टे दो। इसी से करें जो आंसर होगा परफेक्ट होगा, ठीक है, यहाँ से जरूरी नहीं है कि कोई ऑप्शन भी गलत होंगे फिर इस हिसाब से शायद, ठीक है। छः का इसमें किया तो ये ये तो एस हो गया, ठीक है, एस एस है, ये पाँच नहीं, एस बट्टे कितना दो, छः का इसमें करेंगे तो ये हो जाएगा छः टी, और छः का इसमें करेंगे बेटा तो ये आ जाएगा तीन आपका, एस टी से एस सी कटेगा और ये आ जाएगा एस बट्टे दो माइनस छः टी बरा, बराबर आ जाएगा यहाँ पे तीन। इसको एक साइड में कर देंगे, ठीक है, इसको इधर पहुंचा देंगे एक साइड में, ठीक है, जीरो बचता है यहाँ से, एक साइड में तीन आ जाएगा, ठीक है, इक्वेशन फर्स्ट बन जाएगी। सेकंड इक्वेशन बनाने के लिए हम सीधा सीधा जाएंगे सवाल की नंबर दो, वह चाल को अधिक करता है, मतलब एस टी तो एस टी कट जाएगा, सीधा सीधा चाल को अधिक करते हैं। यहाँ ये कंडीशन लिखो आप केवल, चाल को कितना बढ़ाता है, चार बढ़ाता है, ठीक है, और यहाँ से चाल को इसको समय कितना लगता है, कम लगता है, तो टी माइनस एक बट्टे दो कम लगता है, ठीक है। तो यहाँ से ये कंडीशन एस टी वाली तो कटी जाती, एस का इसमें करेंगे तो ये आ जाएगा एस बट्टे दो माइनस का, ठीक है, और यहाँ से चार का ठीक है, एस का इसमें कर दिया, फिर चार का टी में करेंगे तो ये आ जाएगा चार टी प्लस का चार टी, ठीक है, और चार का इसमें करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस का दो, तो ये रहेगा माइनस का एस बट्टे दो प्लस चार टी माइनस कितना बेटा यहाँ पे बराबर दो चला जाएगा, ठीक है। इक्वेशन सेकंड हो गई। अब आप इसको सॉल्व कर लेंगे तो इससे ये कट जाएगा बेटा, कट गया, तो यहाँ से बचा माइनस का दो टी और ये आ जाएगा कितना बेटा यहाँ पे तीन और दो पाँच, तो टाइम आ गया टी बराबर आ गया पाँच बट्टे दो माइनस पाँच बट्टे, ठीक है, बात आई समझ। अब इसको यहाँ वैल्यू को पुट कर देंगे, आपकी स्पीड निकल आएगी, कोई डाउट तो नहीं है, ठीक है। अब हम अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है बेटा, यहाँ से देख लेते हैं। देखो ये क्वेश्चन काफ़ी सिंपल था, मैंने आपसे बताया था बेटा, घबराने की आपको जरूरत थी नहीं इसमें। देखो 9 सेंटीमीटर त्रिज्या वाली कांच की एक ठोस गोला को गेंद को पिघलाकर तीन मिमी तीन मिमी के, ठीक है, तीन एम एम के त्रिज्या वाले कांच के छोटे छोटे ठोस गेंदें बनाई जाती हैं, तो बनी हुई छोटी गेंदों की संख्या बताइए, ठीक है। मैं इसको मिमी को अभी चेंज नहीं कर रहा सेंटीमीटर में, ठीक है, बाद में दस का डिवाइड करके हम इसको ला सकते हैं, ठीक है, लेकिन अभी हम इसको केवल वैल्यू को आपको पुट करना बताऊंगा, पहले करते क्या है, ठीक है। देखो ठोस गोला बड़ा वाला, तो जब भी पिघलाकर कोई चीज़ बनाई जाएगी तो वॉल्यूम का फॉर्मूला लगेगा, तो बड़ा वाला ठोस गोला है, त्रिज्या की कितनी छोटी गोलियां बनाई जा सकती हैं, ठीक है, कितनी, तो यहाँ से बड़े वाले ठोस गोले की जो त्रिज्या है इस पर हमें काम करना है सीधा सीधा, ठीक है। तो यहाँ से ये भी को तो four upon three pi r cube होगा कि नहीं बड़े वाले की, और यहाँ से छोटे वाले की क्या होगा four upon three pi r छोटे वाले की त्रिज्या क्यू इंटू नंबर ऑफ गोली, गोली का मल्टीप्लाई होगा तभी तो इसके बराबर होगा। तो ये वैल्यू तो क्रॉसेबल है, ये वैल्यू आगे वाली क्रॉसेबल होती है, ठीक है, बात आई समझ में, ठीक है। अब बात आई आर की, इसके आर का नौ इंटू नौ इंटू नौ हो जाएगा, हुआ कि नहीं बेटा। और यहाँ से देखें तो यहाँ से ये कितना हो जाएगा तीन इंटू तीन, अभी मैंने चेंज नहीं किया, मिमी को सेंटीमीटर में चेंज नहीं किया, इंटू क्या बेटा एन। तो एक चीज समझो कि तीन से ये तीन गया तीन बार, तीन से ये तीन बार गया, तीन से ये तीन बार गया, तो यहाँ तीन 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 नहीं बचता, तीन तीन नौ तीन सत्ताईस नहीं बचता बेटा, बचता कि नहीं, बराबर एन। अब एक चीज समझो बेटा, इसको चेंज करने के लिए दस आता, दस आता, दस आता, मतलब एक हज़ार आ जाता नीचे, ठीक है। एक हज़ार का मैं मल्टीप्लाई करूँ तो एन बराबर कितना आ जाएगा बेटा सत्ताईस हज़ार, तुरंत आंसर आएगा फटाक से, ठीक है। बात आए कि नहीं समझ, कोई डाउट ही नहीं होना चाहिए किसी भी बच्चों को। देखो ये काफ़ी सिंपल है और मैंने तरीका कई बार बता दिया है, और मैं बार बार पे कहता हूँ बेटा कुछ नहीं है ऐसे सवालों में, टुच्चे लेवल के सवाल हैं, ठीक है, आप घबराएं नहीं, कुछ नहीं होना इनसे, ठीक है, सवालों से डरने की आवश्यकता आपको नहीं। देखो सोलह हज़ार की राशि वो तीन वर्ष के लिए पाँच परसेंट की वार्षिक दर से गणना वार्षिक रूप से होने वाली चक्रवृद्धि ब्याज साधारण ब्याज के बीच अंतर, तीन वर्ष का सी आई और एस आई का डिफरेंट। रेशियो मेथड बता देता हूँ, किसी से भी कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। पहले सीधा लिखिए बीस पर पाँच कितना है, पाँच परसेंट, पाँच परसेंट का फ्रैक्शन हो जाएगा आपका कितना, एक बट्टे बीस। अब देखो कितनी राशि है, सोलह हजार, ठीक है। देखो पहला साल, दूसरा और तीसरा, ठीक है, यहां से देख लो पाँच परसेंट, पाँच परसेंट का मतलब एक बट्टे बीस, तो इसका एक बट्टे जीरो से जीरो करेंगे, कटेंगे, दो से आठ सौ आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ से इसका एक बट्टे बीस करेंगे, अब जीरो से जीरो कटेगा, ये आ जाएगा चालीस, इसका एक बट्टे बीस करेंगे तो ये आ जाएगा बेटा सीधा सीधा आपका दो, ठीक है। तीन साल का रेशियो होता है थ्री थ्री वन, ठीक है बेटा। पहले वाले को लेते नहीं डिफरेंट में, ये दोनों डिफरेंट होते हैं, मल्टीप्लाई कर देंगे, ये आ जाएगा एक सौ बीस और ये आ जाएगा सीधा दो। टोटल जो सी I S I का डिफरेंट आएगा वो आएगा एक सौ बाईस, जो कि आंसर नंबर बी आपका बिल्कुल ठीक है बेटा, कोई डाउट तो नहीं है, ठीक है। अब चलते हैं हम सवाल नंबर तेरह पर। तेरह सिंपल सवाल आ चुका है, ठीक है बेटा। यहाँ पर मैं आपको क्या बताऊं इसकी स्थिति को बेटा, ठीक है। ये चौदहवां सवाल, ये तेरह स्थिति निम्न में से भिन्न कौन सी बड़ी। अभी पैट का एग्जाम हुआ उसमें भी ऐसा सवाल आया है, तो मैं आपसे एक ही सलाह देता हूँ, इन संख्याओं को लिख लीजिए बेटा एक जगह पर। छः बट्टे कितना ग्यारह, ठीक है, तेरह बट्टे कितना बेटा अठारह, और उन्नीस बट्टे कितना बेटा छत्तीस, और पच्चीस बट्टे कितना बेटा तैंतीस। कोई ट्रिक लगाएंगे 99% ट्रिक से कंफ्यूजन होती है इनमें। मैं हमेशा यही सलाह देता हूं कि आपका आंसर गलत ना हो पेपर में, तो ऐसी ट्रिक लगाने की फालतू की कोई ज़रूरत नहीं, सीधा सीधा इसमें डिवाइड दे दीजिए। जीरो पॉइंट लगाकर ग्यारह पंजे पचपन हो जाएगा, पाँच बचेगा ग्यारह चौके चौवालीस, दो पॉइंट तक वैल्यू निकाल लीजिए, जीरो पॉइंट एक सौ तीस हो जाएगा, ये साठ हो गया था, ठीक है। अठारह अट्ठे अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस, ठीक है, अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस, अठारह नम्मा एक सौ बासठ, ठीक है, अठारह अट्ठे एक सौ चौ एक सौ चौवालीस से तो ज़्यादा हो जाएगा, यहाँ थोड़ा सा रफ करते हैं, ठीक है। ये देखते हैं बेटा करना क्या, ठीक है। देखो अठारह पंजे नब्बे अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस, अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस, ठीक है, बचा कितना चार बचा, अठारह दूनी छत्तीस, दो आ गया, एक सौ नब्बे हो जाएगा, ठीक है, जीरो पॉइंट छत्तीस या एक सौ आठ, और छत्तीस चौका होगा बेटा एक सौ चौवालीस, ठीक है, और छत्तीस पंजे होगा एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी हो गया, बचा कितना बेटा, दस बचा, जीरो, छत्तीस दूनी बहत्तर, फाइव पॉइंट टू आ जाएगा, ठीक है, तैंतीस, जीरो पॉइंट लगेगा, इससे सिंपल तरीका कोई नहीं है, ठीक है। छः और ये आठ से वो पाँच से छः से सात से सात थे इक्कीस, आठ से तो ज़्यादा हो जाएगा, आठ चौक बत्तीस, आठ से चौबीस, सात बार जाएगा लगभग, ठीक है, सात बार, तो सात का गुणा करेंगे ये आ जाएगा सात थी इक्कीस और दो, सात इक्कीस और दो से इकतीस, ठीक है, तो सात बार तो ये चला गया, ठीक है, कितना बचा बेटा, उन्नीस बचा, एक सौ नब्बे आ गया, ठीक है, तो तैंतीस दूनी बासठ और तीन बार लगभग लगभग ये जाएगा, कितनी बार जाएगा बेटा, तीन बार, तीन से चार बार, चार बार के आसपास जाएगा, ठीक है। सबसे बड़ी भिन्न देखो, सबसे बड़ा आंसर किसका आ रहा है, जीरो पॉइंट सेवन फोर, ये है, यही है सबसे बड़ी भिन्न क्या है, पच्चीस बटे तैंतीस ही है, ठीक है बेटा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ, ठीक है। ये काफ़ी सिंपल सवाल है, घबराने की आपको ज़रूरत नहीं है, इसका सिंपल सा पैटर्न मैं आपको बता देता हूँ, टेंशन आपको लेनी नहीं है। आप सोचे कि सर टेंशन हो जाएगी, कोई टेंशन नहीं होगी, सिंपल सा सवाल है बेटा, ठीक है बेटा। यहाँ से तो एक मशीन के मूल्य में प्रति वर्ष 25% की दर से मूल्यह्रास होता है, दूसरे और तीसरे वर्ष के अंत में इनके मूल्य मूल्य के बीच में चौबीस हज़ार का अंतर है, तो पहले वर्ष और अंत, पहले वर्ष के अंत में मशीन का मूल्य कितना होगा, पहले वर्ष के अंत में, ठीक है, मशीन का मूल्य कितना होगा, कुछ नहीं है, ठीक है, करते हैं। सौ मान लीजिए, सौ से कहानी सही हो जाती है, सौ से लेके चलिए, पच्चीस परसेंट का हाल होता है, मूल्य ह्रास होता है, ठीक है, इसका हम पच्चीस परसेंट निकालेंगे तो सीधा सीधा ये पचहत्तर बचेगा, इसका पच्चीस परसेंट निकालेंगे तो ये आएगा वन बाई फोर, ठीक है भाई, वन बाई फोर आएगा, वन बाई फोर से हम कर लेंगे इसको सब, वन बाई फोर तो अठारह चौक बहत्तर और सेवन फाइव हो जाएगा, ठीक है। इसको इसमें से हम माइनस करेंगे तो हम सेवेंटी फोर में से माइनस करने की कोशिश करते हैं हमेशा, क्योंकि एक कम कर लेंगे पहले से इसमें, क्योंकि एक कम बाद में निकल, तो ये आ जाएगा अठारह, चौदह में से ये छः और यहाँ से छः में से एक ये पाँच, छप्पन, फिफ्टी सिक्स पॉइंट टू फाइव आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से जो अंतर है, ये वाला अंतर ही तो कहानी है, ये अंतर एटीन पॉइंट सेवन फाइव की जो वैल्यू है बेटा वो चौबीस सौ के बराबर है, चौबीस हज़ार के है कि नहीं है, हमें निकालनी है चौबीस हज़ार और यहाँ से कितना बेटा एटीन पॉइंट सेवन फाइव इंटू कितना यहाँ पे, सीधा सीधा ये आ जाएगा आपका सौ, ठीक है। ये जो वैल्यू आएगी यहाँ पे निकल के ये आएगी बारह आठ, ठीक है। लेकिन ये कह रहा है वर्ष के अंत में मूल्यह्रास हो जाता है, तो 25 परसेंट अगर मैं निकालना चाहूँ तो क्या इसका 25 परसेंट एक बटे चार नहीं होगा? चार अगर मैं निकाल दूँ तो सीधे सीधे तीन बटे चार बचा कि नहीं, तो चार तीन बारह, ठीक है, और चार दूना आठ, ठीक है, यहाँ से जीरो जीरो, ठीक है, ये आएगा। देखो वैसे मूल्य ह्रास, अगर इसने स्टार्टिंग वैसे इसने गलत दिया है, पहले वर्ष के अंत में नहीं दिया, तो पहले वर्ष के ये जो है स्टार्टिंग वाला ये पूछना चाहिए, तो आपका आंसर परफेक्ट है, ठीक है। वर्ष के अंत में करेंगे तो तीन बटे चार बचेगा, तीन बटे चार का मतलब है बेटा पच्चीस परसेंट, तीन बटे छियानवे हो जाता है, छियानवे आपका ऑप्शन नहीं है, तो ये अंत में नहीं सिर्फ वर्ष में कितना था, पहले कितना था, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर पंद्रह, मैंने आपसे कहा था एक क्वेश्चन लास्ट वाले मैं आपके लिए छोड़ के जा रहा हूँ, आपको इसके मैं सॉल्व करना और सरल सवाल है, टेंशन नहीं लेनी। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर हमें देना है। ऐसा ही सवाल एक और था इस इसी में, इसी के बेस्ड पर है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर आपको आंसर देना है और आपको बताना है कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगी। अगर अच्छी लगी है तो चैनल को इससे जुड़ना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, लोगों के पास वीडियो को शेयर करना है। And thank you for watching my video.